हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मारब तो ऐसे गिर रही है जिसे मनाली को बगवान एंटार्टिका बनाने के मूड में जर्में तो कोई नहीं है तिनी म्यूजिक किस नहीं चलाया और अरब माया गौतम पूराब माया गौतम अब पच्चे नहीं तो फिर कौन है कौन है कौन है कौन है यह कौन है कौन है? कौन है? कोतम! इधर मत कर! क्यों? इधर मत जार! पर मुझे पुर्चे साथ करना पड़ते हैं! क्यों? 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 अज मैं तुझे ही साथ कर दो! तुम तो लंड़ा जखने बंद करो! डैड गर में ही है! अच्छा है! तो मैं अब डैड सी कौतम की शिकायत करती हूं! डैड! देखी न है इसे! पूरा घर करना कर रहा है! अच्छा? अच्छा? हेलो हाँ वो लोग आ गए हैं और किसी भी वक्त घर पर पहुचने वाले हैं ठीक है वो अ मैं कॉट क्याव के लोरी अगे मोला वो लोग तो नहीं आये, लेकिन यह ताबूत कोई छोड़ कर गया है, और कोई यह दिल भी नहीं रहा है। यह जगन का ताबूत होगा, लेकिन यह तो बच्चे लेकर आने वाले थे। हाँ, पर बच्चे तो यहां नहीं है, जब मैंने दर्वाजा खोला तो बस यह ताबूत यहां रखा था। तुम्हें काम करो, पूरब को फोन करो, पुछो कहां हैं वोलो। हाँ यह तो यहां से आरही है। काफी में के अंदर से आरही है। खुट। खुट। विकरब खुट। ओ मैं कॉट। कुछ तो कर पड़ है। पोलिस का फोन करो जल दीज। एक मिनिट। तुम पैनिक मत हो, खुल कर देखते हैं ना। क Praise जाए । पुम के जंदर हुग झाँ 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 काम हो गया? येस बस आज तो आप हमें शावर्षी दोगे बस किसी उको कोई शक तो नहीं हुआ? कोई शक नहीं बस इतनी सफाई से लाश को ठीकाने लगाया है कि उनके रोहें का आप जाएंगे रोहें ये बस बस आज तक तो ने कोई काम ढंग सकिया है? बात करता है मैं खुछ चेक करूँगा अगे क्या हो बस? मेरे किसमत खराब थी जो मैंने तुझ जैसे निकम्मे को काम पे रखा ऐसा क्या हो गया बस? यह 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 तेरा सफाई वाला खाम तु लास चिकाने लगाने गया था या अपनी पूछ लगाने गया था तू पूछ? अब पूरे रास्ते पर तू खून के निशान लाकर आया है CID All एसी पूछ को पकड़ कर हमारी गर्दन तक पुरच जाएंगे अरे तुझे कितनी बार बोला कि लास ठीकाने लगाने के बाद सफाई पर सही से ध्यान दिया करो बोला था ना? एक बार बाद तेरे भेज में नहीं घुस्ती क्या? बात करता है अब क्या करें बोस? क्या करें? मैं बताता हूं तुझे मन तो करता है ना तेरा खुन भी सी रास्ते प्रबाहा दूं ए ए ए ए रे शक्कल क्या देख रहा मेरी ये ये मुसीबत को ठीका आने लगा और सफ़ेवाई कर जी भॉस ए चल भॉस चल खुद भी मरोगा और मुझे भी मरवाओगे चल क्या संबन क्या है आपका लाश के साथ? जीफ वो मेरा बड़ा बेटा था अपने पापा की लाश लेकर आने वाला था और उड़ी क्या उसका अब क्या मतलब क्या है? मतलब यह कि इसके पति दो दिन पहले ही मर गए थे हार्ट अटेक्स और जिसकी लाश पड़ी है पूरव वो अपने पिताजी के पार्थिव शरीर को लेकर यहाँ आने वाला था भाई और बहन के साथ भाई और बहन? वो कहा है अभी? वो भी गायव है उनका फोन तक नहीं लग रहा है कहां से आ रहे थे वो लोग? एरपोर्ट से थोड़ी देर पहले ही उनकी फ्लाइट लेंट भी थी लेकिन वो लोग तो यहाँ नहीं पहुँचे सिर्फ कॉफिन पहुँचा वो भी पूरव के लाश के साथ ये लो मतलब बीच रास्ती में किसी ने कांड कर दिया विसे ये आपका क्या संबंद है जगन के साल के? कोई रिष्टा नहीं मतलब? ये मेरे पती है अच्छा अच्छा मतलब दूसरी शादी है ये छे इए बाद बोता ही ये पूरव इनकी एक्स हजबंड की लाश को लेकर इनके करंट हजबंड के घर क्यों आ रहा था? ये मेरा घर नहीं है ये किलोरी का गज़े मतलब आप घर जबाई है? जी है ये तो आपका निजी मामला है आप ये बताइए कि ये लोग कहां से आ रहे थे और एरपोर्ट पे इन्हें कौन रिसीब करने वाला था? जगन हमारे तीन बच्चों के साथ मनाली में रहते थे दो दिन पहले पूरव का फोन आया कि हार्ट अड़ेक से उनकी मृत्यू हो गई है मैंने पूरव को बोला कि उनके अंतिम संस्कार के लिए वो उन्हें यहां ले आये एरपोर्ट पे वो जैसे ही उत्रे है वहां से उन्होंने एक प्राइवेट टैक्सी ली यहां आने के लिए और उसके बाद प्लीज आप मेरे दोनों बच्चों को ढूड़ने का लिए मायवा और गौतम कहा है कुछ पता नहीं चल रहा तेखे आप चिंता मत करिये हम उन्हें जल्दी ढूड़ने का लेंगे तब यह एकसा यह देखो उनकी रेल गाड़ी लगती है एसा निकित सब सब देखो यह रेल गाड़ी कौन से स्टेशन से ओके आई है चलो बईया चलते है चलते है बईया का क्या मतलब है अपना मूदी खाने आया था तु यहापर मतलब यह एक लाश पढ़ी है उसका खून हुआ है कि इसने खून किया यह तो आप पता लगा ही नोगे ना महान है आप लोग तो मेरा क्या दाव है यह इसको नहीं बुलाओं तो इसके कान में से दुआ निकलता है क्या हमें बुला है नहीं यह तो यू के सॉल्व कर देते यू खुनी को पकड़ लेते अरभी लाश को जूंगा तक नहीं यह चल पड़ा तो पिर मूँ खोल ना लाश को सूहने के बाद क्या पता चला है यह बताने के बगए सरफट भागे क्यो जा रहा है बेख सालुके दो दो बच्चे गायव इस और इस और दो बच्चे और उपर से बाप की लाश भी गायव है लाश गायवा तुमें का करो लाश बंके लेट जाओ यहां पर लाश ढूलना आप लोगों का काम है तो ढूढ़ो ना पूछो पूछो कि इससे ढूढ़ो यह कास्केट कहां से आया था मैं क्या दरू मैं इसमें अच तू जा तू जा आठीगे मिए यहार गे मैं इस केस में आपकी जरुष्ण अब देखो बाया वो तो हर केस में तुम लोगों के मेरे जरुष्ण परती है पर तू लोग मानते का हो यह चोड़ो इसको अभी सर फश्या प्लीज यह ताबूत कहाँ से आया है? यह एर्पॉर्ट से. तो एर्पॉर्ट जाओने यहां क्या करना तुम्हों? तुम्हों जाएंगे न, सारंके जी, पर आप क्यू मैदान छोड़ के भाग रहे हो? बाभी? अपके असमिन कि लाश आगई? नहीं, यह पर पेटे की लाश आए! क्या कहा रही है? इतना सारा कौन, इतना सारा कौन क्यों बह रहा है? मुझे पॉर्ण लगता है कौन से! शांए, शांटी, प्लीज. इना कौन इसलिए बह रहा है क्योंकि इनका खौन हो गया है. क्या कहले पुरब का खुन हो गया बादी वैसे आप ये मेरी बहन और किलोरी की ननना दो लेकिन ताबिन इसमें पुरब के लाश है तो आप क्या हस्पिंट के लाश का है सर्वके अगर पांच साल के बच्चे की तरह मुँ बना के नखरी नहीं करता तो आप तो कोई सुराग मिल जाता तुझे भया ये नाग के अंदर छोटे-चोटे दाने बिखाई दे रहे ना चाहद यही एड्रेस किसका उनके एसमेंट की लाश का तुम लोग कर क्या रहे हो आज फिर किसी पैसेंजर का लगेज मिसिंग हो गया तुम लोग की बज़े से किसी दिन गवर्मेंट मुझे इस ओफिस से मिसिंग कर देगी ठीक से काम करो यह सर सर आप लोग का भी कुछ निसिंग हो आई कै अब लोग से आड़ी से हम यहाँ पर किस पैसेंजर के बारे में पूछ ताज करने आए हैं आज सुबह कनेक्ट एरवेस से तीन लोग एक कॉफिन लेकर मनाली से मुंबई आये थे और वो तीन पैसेंजर्स यह लोग है यह देखे यह पूरब गौतम और यह माया यह तीनों अपने पिता की लाश को कॉफिन में डालकर यहां लाए थे जी हाँ सर लाए तो थे उस कॉफिन में इनके पिताजी की लाश थे जो इनके घर तक अभी पहुँची है बल्कि उस कॉफिन में और अपकुमार की लाश पाई गया यह कैसे हो गए पता लगा रहा है उसके साथ साथ गौतम और माया यह दो बच्चे भी काया गया सर मुझे तो लगता है वो लाश कोई एक बात बताएगे क्या इन तीनों को कॉफिन के साथ कोई की रिसीव करने के लिए आया था नहीं सर अच्छे काम कीजिए आपके स्टाफ ने तो मदद की होगी ना कौफिं को उनके गाड़ी तर पहुचाने के लिए जी सर जरा उनको बुलाईए जी सर मैं बलाता हूँ जंदन और बिहान को जल्दी अंदर भेजो क्या हुआ सर आज सुबहें कनेक्ट एरवे से कौफिं आया था हाँ साब उसके वारे में सियाईडी वाले आप से कुछ पूछना जाते था सियाईडी साब हमने कोई गरबन नहीं कैसाब हम तो मने बस काम करें थे साब हमने तो बस उस कौफिं को उस गाड़ी में चढ़ाया साब एक मिनट एक मिनट तुमने कोई गरबन ने की है सिर्फ इतना बता कि जब तुम ये कौफिं यहां से उनके गारी तक ले जा रहे थे तूस दौरान उसके बीच में कभी कोई मिलने आया था या कोई यू ऐसे कुछ भी हुआ था क्या अहां साब हम उन तीनों को लेकर जब यहां से बहार निकले उनके सु लड़की थी ना उसको एक फोन आया से तौतानी क्या बात हुई फिर उ अचानक से कहने लगी पार्किंग में नेली वैन खड़ी है ये कौफिं नुहा ले चलो अशे वैन के ड्राइवर को देखा तुम है नहीं साब वैन के ड्राइवर को तुन ही देखा लेकिन साब वैन का नंबर मुझे याद है गुट तू नंबर दो एक्स वाई जीरो टू सिक्सेट वान थी सचिन पता लगाओ इस नीले रंग के वैन का पुरब गौतोमर माया तीन बच्चे अपने पिता जगन की लाश को लेकर मनाले से मुंबई आते हैं लाश को कॉफिन में लाते हैं बाई एर मुंबई पहुँचने के बाद वो अपनी माँ को फोन करके बताते हैं कि वो मुंबई पहुँच गए और साथ साथ वो कॉफिन भी मगट जब ये कॉफिन उनकी मा किलोरी के घर पहुचता है तो कॉफिन में से निकलती है बड़े बेटे पूरब की लाश जगन की लाश गायव है और उसके साथ साथ गौतम और माया दोनों बच्चे भी गायव है तीनों के तीनों गायव सर हो सकता है कि जिस वैन में वो लोग लाश लेकर जा रहे थे वो वैन कहीं रुप गई हो और शायद वहीं पे कुछ हुआ पास तो इसलिए तो उस ड्राइवर की जरूरत है हमें वो ड्राइवर कौन था उस गाड़ी के बारे में डीटेल को सब बुच चाहिए हमें सर वैन के रेस्टेशन नंबर से मैने मालीका पता लगा है फिर तो मालीका कहना है के वैन तो कुछ मेने पहले ही चोड़ी होगी ती ये लो सर इसका मतलब वह गौतम और माया की जान को खतरा है पड़ी बारीकी से प्लैनिंग की है कातरनाख प्लैनिंग की है देख देख है वह अरूंखित कुछ मिला है जए बस ये देखो ये मित्थी कौफी इं के नीचे लगियो है इस मिट्टी में इस कॉफिन का पता बिट्टी में पता? हां में तो नहीं दिखा? उसके बिए सानुखी के मेज़र चाहिए सरुन्खे, कॉफिन का पता तुम लगाई लेंगे पर पूरब की लाश इस कॉफिन में आई कहा से? यह पूरब की नाख बताएगी बस हां में आई कुछ पता चलाएगी आई अभी तक तो शक पर ही काम कर रहा है शक दूर नहीं हुआ? शक दूर हो गया मुझे इसकी नाख में से फोलंस मिलें पराग हकान वह सालूंक साब वो कैसे पताएगी? सालूंक साब यह क्या है? प्रेडी यह फोलंसिक साइंस की अलग टेक्निक है सर इसमें क्या होता है? निखिल इस टेक्नोलोजिय से हम बहुत छोटे पार्टिकल्स लाइक माइक्रो पार्टिकल्स को स्टाडी करते हैं जो की फूल, पधे, कपड़े, मित्री ऐसे कही सारी चीजों में पाय जाते हैं वाँ, क्या बात है तारिक जी? क्या नहीं हो? लेकिन इसे बड़े ध्यान से देखना पड़ता है क्योंकि कई बार क्या होता है? कि आवारा भावरे के फूल पर बैठ करके उसके सारे पोलन्स, उसके सारे पराक कर अंड चुरा करके भाग जाता है और फूरे के पूरे मावल को गंढ़ा कर देता है सार पॉलन्स जो है हवा और पानी से भी फैलते हैं इसमें बैचारे क्खалी भवरे को क्यों दोश दे रहें आपके? सही करे विकार में खाली भवरे को दोश क्यों दे, हं? तो ऽो आखो आख नाख कान गलhin सबदोय सब सब पर पूलन्स लगे हुते हें और इन पॉलन्स की जाज करके हम ये पता लगा सकते हैं कि ये खास व्यक्ति किस जगेसे आया है ये तैंड पाल्ग क किस जगेसे आया है और इन पॉलेंस पे दो ड्रॉप निथाइलमाइन की डालते हैं और इसे हम कर देते हैं सिक्यूर अब इसे चेक करके हमें पता लगा सकते हैं कि ये पॉलेंस कैसे हैं कहां से आए यह देख तर ये तो नारंगी कलर में उभर के आ रहा है अब इस आकार को हम हमारे डाता के सेंपल से मेच करके देखेंगे ताकि पता लग सके कि ये पोलन किस टाइप का है परके दर मैच को वाव सर ये तो पॉलेंस की पूरी लाइबरेरी है एक पॉलेंस कहां पैदा हुआ अधर्ती पे कहां कहां पैया जाता है पूरी डटेल्स है इसमें पॉरेंसिक साइंस की टेखनीक की वज़े से क्राइम स्पोर्ट का पता लगाने बड़ा असान हो गया है मिल का मैच ये मैरी गोल्ड है जोसका हाइब्रूइड नाम मर्यासाथ गोल्ड 63 है ये वराइटी पूरे साल पैदा होती और धानी खेत में पाई जाते है दानी खेत चलो कम से कम ये तो पता चल गया कि खोन कहा हुआ है सर ये ही दानी खेत सर विरवायन यही पर लाया गया था ये कार मार्स तो हैं सर यहां पर ये उसी जहन के पैरों के निशाद है पर तो जगन कि लाश उन्हे ने यहीं कहीं ठेकी होगी पर सर इतने बड़े खेत में आम उस कि लाश डूमनेंगे कैसे मैं बताता हूं बस तो कब बताएगा क्या मोरुद निकाव लाना पड़ेगा मिन पता रहा हूं मैं अरुखरते क्यों एक इन ठुकर यह देखर यह मैंने फून के पोलर निकादे अब यह मैं जिस दिशा में उड़ाँगा और यह उड़कर के जहना जाएंगे समझ लो फून भी उसी दिशा में उगा लेकिन सर यहां तो हावा ना के बराबर है यह कर से पता चलेगा के हावा किस दिरेक्शन में है यह मुर्गा बताएगा मुर्गा? निखिल मुर्गा यह मुर्गा है ना किसान लोग अपने खेट में अक्सर लगाते है मिन इस मुर्गे से पता चलता है हवागा रूक आपर है जिस तरफ हवा चलती है ना उस तरफ यह मुर्गा मुर्ता है और इसका फायिदा होता है विश्चिस वाइश डालनेमे हवा के हिसाब से सरफ उस तरफ देखते हैं सर पह चोलो देखो जरा, असपस कुछ दिखता है क्या, सर, हाँ, सर, वहाँ पर कुछ लेटा है, चलो देखते है अलो, हो है यह तो जगन है सर, देखे जगन की लाष हमें कि गेंदे के क्यट में से मिली है, चoughब आसकते हैं tack अफ्ड़सक्ता है, कौन कर सकता है, मार सकता है जगन को, कौन मार सकता है आपके बेटे की, है किस पर शकाद को, किसी के साथ उनकी कोई दुश्मन ये थी, हां– मुझ प्रॉपर्टी से रिलेटेड तुमाई अब हम पर क्यों शक कर रहे हैं। क्यों नहीं। जगन जी अमीर आदमी थे, मनाली में सेप के बाग थे, जमीन जायदा थी। उनके मनने से और उरफ के मननने से। और दोनों बच्चों के गायव होने के बाद प्रॉपर्टी तो आप लोगों कोई मिलने वाली है। देखे सर, आपको बहुत बड़ी गलत फैमी हो रही है। हमें तो यह भी नहीं पता था कि जगन के पास इतनी प्रॉपर्टी है, सेप के बगान है। तो आपके कहना का मतलब है जो कुछ भी लेना देना है वो.. खिलोरी जी को लेना देना है। देखे ed, सर, आप लोग मेरे बच्चों को डोडने के बजाय, मुझ पर और मेरे परिबार पर शक्त कर रहे। नई, नई, ने, किलोरी जी.. हम आप लोगों पर कोई इल्जाम नहीं लगा रहे हैं कि लोरी जी, हम तो बस सच्चाई जाने की कोशिश कर रहे हैं। किसे एक बात ज़रूर को ना आप लोगों को, सच्चाई आप के लिए बहुत फाइदे मन होगी। इस ताबूत के जिस तारीके के निशान लगे हो हैंना, उससे तो लगता है इस ताबूत को कापी दूर तर गासिटा गया है। कि निशान करो कि जो ताबूत पर जगे जगे मिट्टी लगी हुए है। इस मिट्टी का सैंपल ले लो ये मिट्टी वताएगी कि ताबूत कहां से आया है। मगर सर खून कहा हुआ है उ तो आमें पता चल गया है ना ? तारीक, जा पता लग ग्या है सकता है। इस वेम कि वारे मुत पता ने जगा है। जिस वह में नहीं रहा है। काम लो करो इस मिट्टी का सैंपल ले कोले लो फिर इस मिट्टी को हमु माँख करके देखे। लेकिन सार मुंबल की सॉइल मैप की कौन सी मिट्टी का फैलाव कहां तक है यहां में कैसे पता जलेगा यू ट्रेस्क में नहीं कोज तो फिर सेंपा लेनो पता लगेगा बिले भी अरे शालू के सब फिर से पढ़ाई शूरू कर्ड़ी अपने हम यहां भी क्या नहीं तुम लोगों की मदद करने के लिए पढ़ाई थो करने अरे लेकिन अजा है क्या इस ताबोत में जो अपनी मुटी किताब की जुरत पढ़गी इस पढ़ाई की जरुद क्यों पड़ी ताबूत पताएगा वो कैसे? कॉफिन में मिले इस मिट्टी का हम सेडिमेंटेशन टेक्निक से अनालिसिस करेंगे उससे सब पता चल जाएगा उससा हम सेडिया गजया कि अपने टी का हम सेडिमेंटेर ताइब यदीटे क्यों जाएगा यदेकी यदेकी अजय तो गास जैसे कुछ लग रहा है। अब देखो। यह गास नहीं है। इज ए मॉलासिस है। गन्य के वेश से जो निकलती है। जहाँ पर गुड़ बनता है। मतलब यह ताबूत वहां पे ले जाया गया था जहां पे करने से गुड बनाया जाता है शुगर फैक्टरी सब्सक्राइब के आसपास दो चार शुगर फैक्टरी है हाचा सालुकर साब यह मिट्टी किस एरिया के है कुछ पता चल सकता है इस मिट्टी में 40% सेंड है और इतनी सेंड परसंटेईज वाली मिट्टी मुंबई के पहर करना काउरी वाले इलाके में लगविश किलोमेटर के एरियान पही जाते है यह मिट्टी ज्यादा रेथ और ज्यादा आयरण होने की बज़े से खाली दिखाई देती है पता कर वोस एरिया में कोई शुगर मिल गया चंगनलाल शुगर मिल यहां तो लोग आ जा रहे हैं चैल पहल है यहां पे खून ही खून करके कैसे निकल गया और तो लाशों के अदला बदली भी की है डॉक्टर सालूंके ने शुगर मिल की पात की थी और यहां आसपास 30 किलो मिल तक कि यही एक शुगर मिल है हो न हो खून हुआ तो यही है चले सब पूछते हैं अरे सुनो जी तुम यहां के सेकुरिटी वाले हो जी हां हम लोग सी आडी से तुम चे कुछ पूछना चाहते हैं सी आडी? साप क्या बात है? हमको माप कर दो हमार कोई गलती नहीं है देखो गबराव मत हमारे कुछ सवाल जवाब दो हाँ हाँ तुम यहां पर अकेले डूटी पर होते हो या और भी कोई है जो शिफ्ट में आते जाते हैं हम पूरे टाइम अकेले काम करते हैं तुम यह पता हो और आपने दिमाद पर सोल डाल के बता हो कि तुमने कोई ताबूत देखा है? काहे डरा रहे हैं यह ताबूत कैसे देखेंगे? ठीक है ताबूत नहीं देखा किसी नीली कर रंग के वैन को देखा इस पर शक हुआ हो तुमें? साहब वैसे तो हम सब पर शक करते हैं लेकिन नीले कलर की गाड़ी के उनों नहीं देखे हैं साहब आप समझ रहे हैं ना? अच्छा चलो एक बात बताओ यहाँ पर ऐसी कोई और भी खाली जगे हैं गुदाम जेशी हाँ साहब एक पुराना गुदाम है हमारे मालिक के चलिए दिखाते हैं चलो दिखा देखा चलिए आइए साहब यह है पुराना गुदाम तुम जर बहर जआ ठेक साब स्दोफ भॉड़ खी वड़ा है यहाँ मेण है अळसानी में स सकती है इस बीख डेख के लगता है काफी समय सपडे कोई आया नहीं है यहाँ सब्सक्राइज मिकलत तो फिर यह बॉस राजoure के उंगे असे लिए और यह उपर से टार पॉँ लेन, दरा देखो तू, नीचे क्या है, यह देखा, यह क्या है, यह देखा, यह क्या है, यहाँ गवाद है सर, यहाँ पर तो पूरे वैन को ही दफना दिया है, और यह देखे, वही नमबर है, XY026813, चेक करो, देखो, देखो, इतना सारा खुन, लगता है, 27 गंटे से ज़्यादा पुरान है, अब जीत लाश, इसी वैन में से ले जाई गई है, काम करते है, पूरी की पूरी वैन को फॉरें से की लैब बेजते, काम करते है, इस अबलाए ले बबते लाश, चेक की ले जीत वैन में से लेखो, इसी रही है, ओूरी ज़्यादा अबलाए भाज़ें, लेखो, इसी वैन में जीत पूरें अबलाए दिएक और अगया है जब दो है पंट सर्थ यह विला कुछ अब उन्हें पोच्छ इन कि जो कुछ मेला उससे हम क्वोली को सजा तो दिलवा सकते लेकिन बच्चों तक नहीं पहुर सकते सर टाइम भहुत कम है हमारे पास कहीं बच्चों को नहीं होने दूगा लेकिन सबसे पहले हमें ये पता लगाना पड़ेगा गराज में डंफ होने से पहले ये वैन आखरी बार कहा हो कर क्या है ये कैसे पता लगाएंगे हम अमने पूरी वैन चान मारी है तुमने वो कावद स क्योते टोव से तरफ संथिए पतलगशा संथ है तारीका है सिंपल हम इस में के टायरों को चैकरेंगे ताइरीका ये जहां से भी होकर राई है उस जगे की निट्टी कि कान इसके टायरों पर शिपके हुगी और वो बताएंगे कि बहां कहां से होकर क्ल Cohen करेक, करेक. हा. जरेक, पुर्सवा पत्रुदिश्ला. हासा, बीदुटे. करेक, बीदुटे. जरेक, पुर्णी्ट. जरेक, बीदुटे. जरेक, बीदुटे. क्या मिला है जर बतावना क्या मिला है हालो हां तारिकाजी हां विजी उस वैन में से कुछ एविडेंस मिला हम मिला तो है लेकिन मुझे नहीं पता क्या मिला है तुमी बात कर दो अरे क्यों डॉटर साब हैं का यहीं पे हैं कूध रहें गॉट इट गॉट इट कर रहें अरे उन्हें ऐसा क्या मिल गया कि जो बरसात की मेड़ की तरह कूध रहें पदाने मुझे कुछ नहीं बता रहें तुम ही बात कर दो सर्थ अबजीत ओबजीत आज बाइसाब बाइया वो मैसेंजर हमें मिल गया है जो हमें गौतम और माया का पता बताएगा क्या सफेद रंग का एरो मनाया है पेड़ पे अजय ठीक है डूटेंगे और वैसे वा पोजीशन क्या है यहां की सिचुएशन तो कंट्रोल में है लेकिन हमारे सामनी जो नजारा है उकसे देखकर तो हमारे होशी उड़ गए साथ कोई बात दे हम लोग पहुच जयेंगे जल्दी क्या करिए श्रे सब ठीक साथ के रहिए कि वहां पे नजारा ऐसा है कि जमीन खिज रख जाएगी पेरों के नीजे से सामें चल्दी जल वहां पाँचना होगा बंलोग बहुत कम है कई हाथ से निकल ना जाये आप लग कोई बताएंगे क्या हो रहा है कैसे है मेरे बच्चे थीट तो है प्रीज कुछ बताइए माम ज़रा धील जरखे सब कुछ पता चल जायेगा कुस पत अगर भालू शेयर चीतों को पता चल गया ना कि हम लोग यहा हैं, तो दुनिया में किसी को हमारा पता नहीं चल लेगा, आप फिकर मत कीजिए पृती जी, आज कल इंसान जानुरों से जादा खतरनाक हो गया, हो सकता है वो आपको देख के भाग जाए, अरे उन्हें चिल्लम कोई बताएगा, हो क्या रहा है, मेरे दिल पैठा जा रहा है, कई मेरे गौतम और माया को कुछ होतों ही गया, बस, बस, और नहीं चला रहता है, अब नहीं चल पाऊँगे, तेखिए, पीछे छूटने बालों को जानवर छोड़ते नहीं है, लंच ए डिनर में खा लेते है मैली, मैं आगी जाती हूं आप लोग मुझे फोलो कर ये, तो, समाल के, समाल के, समाल के, अच्छ्वया, सर्फ, बूदेखिये सर्फ, बूदेखिये सर्फ, मैं गोर्ट, जद्धिए, बच्छों को नीचे उतारो, है भगवान, क्या है, चट्गे, ये क्या मजा किसा, सर्फ, जब आप लोग ने देखा किये लोग यहाँ है, इन्हें छुडवाया, क्यों नीचे क्यों नी उतारा, सर्फ, बचाला मेरे बच्छों को, उच्छे, समा आया, के गला मार्ट हब बच्छाब में क्यों थरो कर दिए लग्पका अप्राइब कर इसे प्राइब कर दो हैं? तुम्हें ठीक हो ना बंद कीजिए अपना नाटक, हमारी इस हालत के जिम्मेदार आप ही है बच्चे कहते हैं ना हमें, तो क्यो डाल अपने बच्चे को मौत के मुवें तो अच्छा हुआ, CID टाइम पे आगई, बना आपने भईया की तरह हमें भी मार दिया होता जो किलो रीजी, ये बात क्या है, बच्चे आप ही पर इल्दाम लगा रहे हैं मुझे भी कुछ समझ में नहीं हो रहा है, मैं तो इलोगों से इतना प्यार करती हूँ, मैं क्यो भारूंगी इलोगों बात तो सही है, सवाल जाज है, एक माँ अपने ही बच्चों के साथ ऐसे कैसे कर सकती है, हाँ, देखे लिए तुमने तो छुपने की बहुत कोशिश लिए, और उस कीडे ने हमें यहां का पता बता दिया ये लोग कोन है सर? मैडम को पूछ रही बताओ, या और खातिरदारी करें ने, और खातिरदारी की जुरूत लिए देखी साब, पहले मुझे एमरजिंसी वाड़े भप्तिय करा दीजिए अटियों से बड़ी अजीव-जीव आवावा से आ रही है साब मुझे दीन में इच्छान तारे नजर आ रहे है सर ऐसा लगता है जैसे मैं अंत्रक्ष में आता मुखोलो अपना जल रही काफ़सादियों तुमने आवे मैंने फ़साद मैं तेलों को जानती तक नहीं हूँ आप नहीं वह वह पैसाद दिमाग तो नहीं खराब हो गया तुम लों का क्या बॉल रहा तुम हाँ बै वाकरी आप मल्टी टैलेंटेड है अस्बेंड कम किड्नापर कम मॉर्डर All in one क्या बात है विक्रम तुम भाईया क्यों किया तुमने यह साब और क्या करता इसके तीनों बच्चे मेरे चाती पे साब की तरह लोट रहे थे फिक्रम तुमने बोला था कि तुम हमारे बच्चों को मुझसे भी जादा प्यार करोगे और तुमने मेरे एक बेटे को मार दिया और बागी दों को मारने की साज़िश्की जिस मकसद के लिए मैंने तुम्हे फसाया उस पर तुमने पानी फेर दिया तुम्हे फसाने का मेरा सिर्फ एक ही मकसद था तुम्हारी प्रापर्टी तुम्हारा पैसा लेकि तुमने अपनी सारी प्रापर्टी अपने बच्चों के नाम कर दी क्या करता मैं? और दोहर, तुम अपने पुराने पती से भी मिलने जाती थी. तुमने कभी सोचा कि मेरे अंदर क्या होता था? मैंने एक दिंटे साइट कर लिया, तुम्हारी पुरानी फैमिली को ही तुम्हारे रास्ते से हटा दूगा. और असलिए सबसे पेले तुमने जगन को रास्ते से अटाया, क्यों? हाँ, इसलिए मैंने अपने रास्ते से सबसे पहले अपने पहले काटे को हटाया, जगन को. अपनी पत्नी को जूट बोला कि मैं बांबे से बाहर जा रहू हूँ. और एक दिंगा. जगन के मौत के बाद तुम्हारा जुकाओं तुम्हारे बच्चों के लिए कप होगा? लेकिन मैं गलत था, तुम्हारा तो और बढ़ गया, और तो और तुम्हें उन्हें साथ रखने का फैसला कर लिया. और ये बात तुम्हें बरदार्श नहीं हुई, इसलिए तुम्हें इन दोनों को भी रास्ते से अटाने का फैसला किया, क्यों? विक्रम, मैंने तुम पर इसना परोजा किया, तुम्हें सब बरबाद कर दिया, मैं तुम्हें नफ्रत करती हो नफ्रत! शैदाद की लालच में आके तुम्हें जो मौत का खेल खेला है, उसका अंजाम भी मौत है, रासी होगी तुम्हें पासी! यहाँ पासी हूँ अंजाए तुम्हें पर इससाथ और दो को शाचानल पर खेला को सब्सक्क्राइब का खेला है, तुम्हें पर खेला का खेला खेला है।